जैहिंद आप सभी को नमस्कार, so hope you all doing pretty well, welcome back to your own channel, dream dose, telegram का लिंक नीचे होगा, जितने भी science के आपके pdf है, चाहे one liner हो, चाहे हमने जो भी अच्छे चे topics आपको करवाए हैं, वो हमने telegram पे उसका pdf भी डाला है, प्लस आप whatsapp से जुरूर जूर जूर जाए, जो भी important points होते ह science का मैं whatsapp भी update करते रहता हूँ, अब आज का जो topic है, यह बहुत ही important है, जो भी बिहार का exam हो रहा है, चाहे बिहार दरोगा हो, चाहे BPSC हो, इसमें एक चीज़ को बहुत ही regular basis पे पूछा जा रहे है, sigma bond, pi bond, और covalent bond, ठीक है, आपको hydrocarbon दे दिया होगा, उसमें पूछा ज आती है, आज वह हम इस वीडियो में आपको बताने है, जैसे कि अब रिसेंटली जो exam होगा, अगर आपको याद है, तो यह question पुछा गयाता है, number of covalent bond, जो pentane में, ठीक है, यह formula आपको नहीं दिया रहेगा, अब समझ लो, ठीक है, तो अगर आपको आता है, तो सबसे पहल सबसे पहले, बिसे इक्दम si start करने हो, आप समझ लो, क्योंकि बहुत important है, तो इसमें सबसे पहले जो होता है, कि covalent bond, जो होता क्या है, वो आपको सबसे पहले समझ लो हमाद, उसके ऐसके formula कैसे formation होता है, मैं वह आपको आपको समझाओंगा, और last में, मैं आपको यह समझा सब्सक्राइब करना है जो यहां आपको पढ़ाया जा रहा है आपको यह दूसरों से बहुत आगे ले जाएगा पेपर उठाके आप देखिएगा चाहे बाइलोजी का कोशन चाहे फिजिक्स का कोशन नहीं चाहे आप सिप्ट वन का लो चाहे चाहे आपका एलेक्टोन एफिनिटी लो सब चीज हमने परहा है जो डिफिकल्ट कोशन थे अब इस्टार्ट करते हैं हम लोग ज्यादा तारिफ नहीं करते हैं बाकि आप खुद समझदार हो अगर जो आप मुझ से जुरे होई है तो कोवालेंट बॉन्ड हो और आयोनिक बॉन्ड हो ठीक सेयोजी बॉन्ड होता है और विद्धूद जिसको हम लोग इंगलिस में बोलते हैं आयोनिक बॉन्ड या उसको अम लोग बॉलते हैं अलेक्ट्रोवैलन बॉन्ड आखिरी यह क्या है तो आप सबसे पहले डिफरेंस आप क्या समझने बाले हो covalent bond, सयोजी बंधन और आपका विद्धुत सयोजक बंधन जो होता है वो क्या होता है देखो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ covalent bond ठीक है देखो covalent bond मतलब क्या होगा जब bond कब form होते है सबसे पहले आप यह समझे सेयर कर लेंगे इसका मतलब आप समझो ठीक है मैं आपको समझाने की कोशिस करता हूँ थोड़ा समझेगा देखे आपका जो covalent bond है ससयोज अपबंध जो है इंगलिस बाले आपके लिए यहां लिखा गया और इंदी बाले के लिए मैं बोल रहा हूं तो जब भी हम लोग covalent bond की बात करेंगे तो covalent bond में क्या होगा आपका जो bond form होगा जो आपका बंधन जो उसमें form होता है अपबंध जो form होता है उसमें होता है कि आपका electron का share होता है ठीक है और जो आपका ionic bond चाहे electrovalent bond ठीक है या वेद्दुत अपबंध अगर हम लोग बोलें ठीक है तो इसमें क्या होता है electron का क्या होता है transfer होता है तो आपका next जीस दिमाग में आएगा सअफिर क्यों हो रहा है यहां आपका transfer क्यों हो देखे, दुनिया में जो भी चीज़े हैं, वो अपने आपको चाहता है कि वो इस्टेबल हो जाएगा, आप भी जॉब लेना चाहते हो, चाहते हो गी नहीं, चाहते हो, क्योंकि आप उसके बाद इस्टेबल हो जाएगा, उसके बाद क्या होगा, जॉब करोगे, पैसा बस सेटल डाइफ, आप इस्टेबल हो जाएगा, उसी तरीके से केमेस्ट्री में क्या होता है, कि जितने भी आपके तत्व होते हैं, जितने भी आपके एलिमेंट होते हैं, वो इस्टेबल होना चाहते हैं, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, आपको आयोनिक बॉन्ड, रखेगा अगर मैं पुछो कि कौन सा बॉंड हो रहा है मतलब है किस टाइप का बॉंड है सोडियम में और क्लोरीन में तो आप क्या बोलोगे इसमें आपका क्या है आपका आईवोनिक बॉंड है एलेक्टो वैलेंड बॉंड है या वैद्दूत संयोजक बंधन है इसमें तो इसमें क्या होता है एलेक्ट्रोन आपका टांसफर हो रहा है आप देखो कैसे सूडियम है सूडियम का अटोमिक नंबर कितना होता है आप सब को पता है वो कितना होता है 11 होता है इसका आपका प्रमानु संख्या होता है प्रमानु संख्या कितना होता है 11 होता है तो पहले स इसके पास नहीं रहता, सिर्फ 10 रहता, तब तो यह stable हो जाता, क्यूंकि जो second बहुता है, maximum कितने रह सकते हैं, 8 रह सकते हैं, ठीक है, तो अगर 2 और 8 रहता, तो क्या होता, यह stable रहता, पर इसके पास 1 क्या है, extra है, तो यह चाहेगा कि किसी को यह दे दे, ठीक है, और अब chlorine क देखो, 2 हो गया, 8 हो गया, और 7 हो गया, अगर इसके पास 1 और आ जाए, तो यह last में क्या बच जाएगा, यह 8 हो जाएगा, तो मतलब क्या हो जाएगा, यह आपका stable हो जाएगा, मतलब अगर यह दे दे, तो यह stable हो जाएगा, और इसके पास 1 आ जाए, तब यह stable हो है एलेक्ट्रो वैलेंट बॉन्ड या हम लोग बोलते हैं आयोनिक बॉन्ड तो जब भी आपको पूछे कि वेद्दूत सयोजक बंधन जो बनता है ठीक है अब सर्फ कोवालेंट बॉन्ड क्या होता है तो कोवालेंट बॉन्ड आप देखो जिसे कि यह आपका हैड्रोजन हिं और यहां आपका क्लोरीं है अब ध्यान से समझता है उतल इसका एक? तो इसका तो बस एक ही होगा समझ रहो ना में क्या बता रहा हूं जैसे कि यह बीच में बाहर बला सेल में बट क्लोरिन का बाहर बला सेल में कितना होगा साथ होगा तो अगर क्लोरिन को एक मिल जाए तो यह भी यहां ठीक है तो इसके बज़े से क्या हो जाएगा इस तरीक से से हो जाएगा और यह जो बन्द यहां फॉर्म करेगा किया अघ्शन रिख करेगा रूijke next चीज आपको समझना है हम लोग आते हैं अप कोवालेंट बोन में ठीक है चुकि हमने questions वहीं से निकालना है देखे सबसे पहले आपको एक चीज पता होना चाहिए जैसे कि आपको बताया कि इसका आपको निकालना है ठीक है जैसे कि आपको मैंने यहां बताया यह देखे सिंपल सी बात है जहां hydrogen होगा carbon मिलके जो भी योगिक बनाएंगे जो भी compound बनाएंगे उसको हम लोग बोलते है hydrocarbon ठीक है अब देखिए यहां ध्यान से देखिए अब जो hydrocarbon हो सकते हैं आपको तीन तरीकी की हो सकते हैं एक हो सकते हैं आपके triple bond होगा अब देखो क्या होता है इसका मतलब इसका 스र्मूला जो हता है आपका अलवीक 11 का होता है अब देखो जैसे कि मैं बलता हूं methane क्या सैंफल है मिथेन में क्या होता है carbon and hydrogen होता है ठीक है तो देखो यह formula जो होता है आपका, elkin का होता है ये, और elkin का होता है ये, अब देखो, जैसे कि मैं बोलता हूँ, methane, methane क्या है, simple है, methane में क्या होता है, carbon and hydrogen होता है, ठीक है, तो देखो, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, myth, it, prop, but, pent, hex, इस तरीके से जाता है, ठीक है, तो अगर मैं बोलो जब क्या, आपको अलकेन में आजएगा, A, N, E में बोल रहा हूँ, methane, देखे, अगर मैं बोलता हूँ, methane, तो A, N, E आ रहा है, तो मतलब ये क्या होगा, ये होगा, आपका अलकेन, मतलब इसमें क्या होगा, single bond होगा, इसी तरीके से मैं बोलो, methane, E, N, E, A, N, E, तो मैं यहा ये वला हो जाएगा, उसके बाद मैं बोलो, methane, Y, N, E, आ जाएगा, ये क्या हो जाएगा, M, E, T, H, Y, N, E, methane हो गया, ठीक है, methane हो गया, तो अगर मैं बोलो कि methane का आपको formula लिखना है, methane, A, N, E, मतलब ये वला formula लगा होगा, और methane में क्या होता है, N equal to 1 होता है, इसका जो formula हो और H, H है, फिर 2N है, N का value क्या है, 1 है, तो 2 हो जाएगा, प्लस यहाँ 2, क्या हो जाएगा, H4 हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, CH4 जो हो जाएगा, आपका methane का formula हो जाएगा, अगर मैं बोलो कि ये तो methane हो गया, methane का formula क्या होगा, तो simple है, फिर से यहाँ N का value क्या होगा, क यहां क्या हो जाएगा है चुश इस तरीके से जो यह फोर्मूला फॉर्म नहीं होगा इस समझ में है तो आपको यह समझ में आए कि formation कैसे होता है formula किस तरीके से formula जो है form होता है यहां तो आपको समझ में आ गया कि कि Ethan, टक है, तो Ethan में क्या है, N equal to 2 है, तो अगर मुझे बोले थाइन बन सकता है, तो definitely बन सकते है, मैं Ethan का बनाने के एकोसिस करता हूँ, देखे, Ethan में क्या होगा, N equal to 2 होगा, तो यहां मैं 2 डालूँगा, तो यहां C2 हो जाएगा, यहां क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, n के जगा 2 डालोगे तो, h4 हो जाएगा, 2 इंटू 2, 4, अब 4 में से 2 गया, तो यह हो जाएगा, c2, h2, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, माननों कि आपको एक फ़र्मूला में इस तरी किसे बोलता हूं कि मुझे propane बनाना ए, propane, a, and e बनाना है, तो propane बनाना है, a, and, e बनाना है, तो मुझे ये वाला formula लेना होगा, तो propane में क्या होगा, देखिए, propane मतलब क्या, n equal to three हो जाएगा, तो C3H, क्या है यहाँ, add 2N है, तो 3 है तो यह 6 हो जाएगा, 6 हो जाएगा, प्लस यह 2 भी है नीचे, तो यहाँ 3 डालोगो न, तो 6 प्लस 2, कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, आपका propane का formula, तो यह basically क्या है कि आपको formula form करना, बस आप ethan, ethan, propane, butane, pentane, hexane, यह क्या basically बटाता है कि कितना carbon आपका होगा, यह हमें इससे पता चलता है, अब यह depend करता है कि वो आपको क्या propane पुछा है, Ane पुछा है, या propane पुछा है, और जैसा होगा, अगर यह होगा, तो single bond होगा, इसमें double bond होगा, इसमें आपका triple bond होगा, यहां चीक समझगwegen अब जब आप फोर्मूला समझ गए हो जो कि में आपको इतने दिर से समझा रहा था जैसे कि देखिये यहां क्या है मैंने पोपेन लिख़े ठीक है पोपेन लिख़े इसको जब लिखोगे एच कितना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इस तरीके से लगा देना क्योंकि एक कारबन क्या होगा इसके साथ चार बॉंड इस तरीके से बनेगा तब ही तो यह अपना iso ॉप्टेट करेगा तो तो इस तरीके से प्रोपाइन क्या होगा दो होगा एन का बहलू होगा तो इसमें टालो एच्फॉर हो जाएगा तो तो यहां H4 हो गया इसी तरीके से प्रोपाइन यहां क्या गया प्रोपाइन वाई एंडी आ गया प्रोपाइन वाई एंडी आ गया मतलब इसमें क्या होगा ट्रिपल बॉन्ट होगा देखो इसका बनता कैसे देखो यह बना फॉर्मूला देखो मैंने क्या बनाता अगर यह थे लेखा टो सब्से bénie logically Junior normal one- mechanical better एक एच इधर आजेगा एक एच इधर आजेगा सबर्राया और्ट सांसे बिष्टी होता थे समझ रहे हो ना रेकि यह होताए इस तरींगे से होता है पहला यह बीच में न्यूक्लेस तो पहले में कितना जाए अगर कार्बन का 6 है क्या atomic number कितना है आपका छे है इसका atomic number तो पहला सेल में कितना जाएगा दो जाएगा और बाहर में कितना बचेगा चार तो चार इसको और चाहिए ना तभी तो यह अपना update complete कर पाएगा तो simple समझ में आया तो simple है इसी लिए हर एक कार्बन क्या होता है चार आपका covalent bond बनाता है covalent bond मतलब आपका यह share करता है तो यहां double bond लगा है तो यहां तो इसका एक दो इधर बन गया एक इधर चाहिए एक इधर चाहिए तो इसका किया है तो अब देखिए यह होगा आपका propine ठेक है यह आपका propine अब यहां क्या होगा triple bond होगा formula कैसे form होगा बस यह बलाप लगा लोगए यह फोर्मूला आपका आजाएगा यहां c का हाई का triple bond आएगा ठीक है तो मैंने यहां तीन बॉन्ट वला लगा दिया तो इसको एक और कितना चाहिए तीन तो इधर बन गया यह कार्बन के लिए तीन इधर बन गया तो बस एक इसको और चाहिए वह इस कार्बन के साथ बना लिया और लास्ट वहला जो कार्बन है उसको एक तो यह इधर बना यह तो तीन इसमें हाइड्रोजन डले यह वाला फॉर्मूला आपका सेटिस्फाइड हो जाएगा तो आपने अभी क्या समझा सबसे पहले आपने यह समझा कि आपका जो कोबालेंट होता है सयोजी बंधन जो होता है ठीक है वो क्या होता है तो उसमें सेरिंग ऑप एलेक्ट्रोन होता है जो आप पूरा का पूरा हाइड्रो कार्वन में पर होगे क्योंकि कार्वन जो होता है और हाइड्रोजन जो होता है बेसिकली क्या होता है सेयर अप एलेक्ट्रोन को से है एक इधर एलेक्टोन है दुनों मिल के इसको अपना bleibt कर ले स पहले तो आप एक तरीके से डायरीक्स ली आप क्या कर सकते भ्यान से देखना अब हम लोग आते हैं question पर मालनी जा आपको बोलेगा propene इसले इतना कहान इसले बतायांगा है कि हर जगर से questions पूछते हैं डायरेक्ट की यहां आ जाता तो आपको समझ भी नहीं आता देखें तो यहां हम लोग आते है propene अब कुछ एका कि propene में कितना सयोजी बंदन तो याद रखीगा आपको क्या करना है यह इस तरीके से मैंने बना है तो इस तरीके से ड्रॉ कर लेना थे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ एक नौ ठीक है आठ नौ 10 से की 11 देखें आप इसमें कितना इसमें पुछा गया है कि आपका कोवलेंट बोन है तो देखो काउं आठ नौ 10 दस इसमें कोवलेंट बोन है अगर आपको पुछी का प्रोपेन में इसका मैं सौट भी बताऊंगा कि पहले समझ लो उसके बाद अगर पुछी का इथीन में कितना है तो देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ है साथ है और अगर पुछी का प्रोपाइन में कितना है ठीक है क्या बोलोगे एक ठीक है दो तीन चार पांच चे साथ आठ ऑठ है समझ में आया तो अब डाइरेक्लिए इस पे आते हैं कि अगर ठीक है वैसे तो आप बनाके कर लोगे बट क्या बिना बनाए संभब है बिलकुल संभब है अब जो मैं बताने जाना वोद् important है क्योंकि आपको formula बनाने पूछा जाता आप देखिए जैसे कि यहाँ प्रोपेन लिखा हुआ है यहाँ इथीन लिखा हुआ है यहाँ प्रोपाइन लिखा हुआ है जब भी आपको alcan related चीज होगा क्या मैंने बोला alcan related पहला जिसमें क्या होता है single bond होता है तो जो भी आपको यह दिया होगा बस उसको आप add कर लेना उसमें एक minus 1 कर देना वही आपका answer होगा जिसे 8 है 9 10 11 11 11 आया इसमें minus 1 कर दो 10 इसका answer होगा इसका proof देखना है तो proof हम यहाँ देख सकते हैं देखे हमने सबसे पहले क्या क्या था alcan का क्या था अब देखिए यहाँ हमने 10 निकाला वहाँ अब देखिए यहाँ 10 है कि नहीं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो नो आ रहा है ठीक है तो मतला हम लोग में कुछ mistake क्या है नो आ रहा है नहीं ठीक है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो और यह एक 10 ठीक है यह ऐसे गिनना है देखो मैं फिर से आपको गिन के बताता हूँ मतलब क्या सेरिंग ठीक है तो पहला एक जगा यहां सेरिंग हो रहा है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस दस हो गया और इसी को मैंने डाइरेक्ली कैसे होला था जब भी एलकेन रिलेटेड़ चीज होगा यहां क्या है एलकेन है ए एन ए आ रहा है इन दोनों को दो एड़े करो कि 8,9,10,11,11, 11 हो गया क्या होगया आपका यहां 8,9,10,11 हो गया,11-1 तो डेकेशन, अब दूसरा मैं बता रहूं को तुसरा आपको जब भी आपको इठीन आया, मतलब इठीन एठीन मतलब क्या हो गयी ज आपका single bond भाता तके जभी आपका double bond भला आय कि आपका डवल डवल देखो जो आपका जो double bond जो single bond होता है सेचुरेचिक खुरेटीड हाई्डोकर्वर होगा और जो आपका double bond और triple bond होता है यह double one और triple पहलो इसको क्या बोलते है अंसेचुरेटेड हाइड्रोकारबन ठीक है इसको हिंदी में एक जगने मुझे याद नहीं आ और सिरिप और सप्रित कुछ इसको बोला जाता है ठीक आप देख लेना एक बार जो आपका अंसेचुरेटर हाइड्रोकारबन बोलते है और जो आपका सिंगल जो होता है उसको सेचुरेटर हाइड्रोकारबन बोलते है तो अब जो इथीन है इथीन जो है आपका अब इसमें कैसे निकालोगे तो जब भी आपका एलकेन वाला चीजा है तो जो भी उसके नी करते होगा आपका एंसर आजाएगा जब भी आपका इथीन हो बस जो दिया हुआ उन्दोनों को प्लस कर लेना वही आपका इंसर होगा मतलब इसका इसका इंसर यहां कुछ नहीं है देखे एक दो तीन चार पांच छे आया छे आपका इंसर होगा ठीक है समझ में आया तो जब भी आपका इलकीन के फॉर्म में होगा जो भी होगा इसको डिर्कली एड करके नीचे लिग दिना यह बहुत ही सॉलिड चीज में आपको समझा रहा हूं ठीक ह होगा अब जब भी आपका ट्रिपल बॉन बाला हो याधड रखना इन दोनों को फ्लस करके इसमें और फ्लस वन कर देना अब ध्यान से समना सबसे पहले मैंने Elkan का बात किक Chenowna में मैं नहीं क्या क्या इसमें दोनों के एड़ करके प्लस वन कर दूंगा मतलब चार पांच एक साथ है तो एक साथ साथ में मैं प्लस वन करूँगा तो मेरा आ जाना चैब आठ इसको आप क्या किया था 4 3 7 7 तो 7 प्लस 1 इक्वेल टू 8 ठीक है तो इसमें जब भी lk आएगा तो आप क्या करोगे माइनस 1 करोगे ठीक है इसमें जब आएगा तो जो है directly इसको add कर दोगे और जो इसमें आएगा तो दोनों के add करके प्लस 1 कर दोगे याद रखेगा यह बहुत important चीज में आपको समझाया है अब आते हम लोग हमारा question पर ठीक है अब देखो जो question पूछा गया था देखे paper leak हो गया था मैंने लिग दिया paper leak हो गया था ब्यान हो पर लिग हो जाता है ठीक है और हम लोग पढ़ाते रहते हैं स्टुडेंट पढ़ते रहते हैं और मेहनत करते रहते हैं अगर जब अंदोलन होता अगर साथ नहीं दोगे तो यह paper leak होते रहेगा ठीक है तो पढ़ने से नहीं होगा थोड़ा बोलते हैं आजादे भी हमें बैठके नहीं मिले था अगर बातों से आ जाती मिल जाता तो कापी पहले मिल गया होता उनीश सब्यालिस तक हमें आने की जुरती नहीं पड़ता तो राइट्स के कभी कभी लड़ना पड़ता है चलो दिनंबर और कोवालेंट पहुंच सायोजिक बंदान इसमें कितना है अब मैंने आपको यहां देखो यहां फॉर्मूला दिया होगा यह वाला ठीक है आपको सिंगल बॉन्ट बला है तो मतलब इन दोनों को आपको दिखा देता हूं अगर आप इसको देखना चाहते हैं देखो सी फाइव एक दो तीन चार पांच ठीक है एक दो तीन चार पांच अब देखो यहां तीन हाइडोजन आएगा यहां दो हाइडोजन आएगा यहां दो हाइडोजन आएगा और फिर से यहां तीन हाइडोजन आएगा ठीक है हमने कितना निकाला था एंसर सुल्ला निकाला तो 3 इधर हो गया, 3 तो यह हो गया, 3 यह हो गया, कितना हो गया आपका, 6 हो गया, 7, 8, 9, 10, 11, 12 हो गया, 13, 14, 15, 16, तो answer आपका यहां satisfied हो गया, समझ में आया, तो यह था, आपको मैंने पूरा detail में समझाया, ठीक है, best तरीके से एक और इसमें पूछा जाता है, कि sigma bond और pi bond, ठीक है, तो उसको हम लोग next class में करेंगे, तो जो भी चीज में आपको समझाया है, please याद रखिएगा, ठीक है, बहुत ही बहतरीन तरीके से में आपको समझाने यह कोशिस किये, और यह चीज है कि से और आपको पूछा जाएगा, so thank you so much, चैनल पर नहीं हो, सब्सक्राइब कर लेना, आज से आपका cobalent bond से कोशन नहीं चुटेगा, चाहिए आपका saturated hydrocarbon है या unsaturated hydrocarbon है, कुछ भी और पूछे आप उसके formula भी, आप easily उसके draw कर पाऊगे, जहीं